हेलो फ्रेंड्स, मैं रागिनी आज के इस वीडियो में आपका स्वागत करती हूँ। तो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने वाली हूँ एल्बो स्लीव्स में shoulder cut design. तो फ्रेंड्स देखिए, आप अपने मेजरमेंट के हिसाब से कटिंग कर लें। यहाँ पे हम बाजू की टोटल लंबाई लिए हैं साढ़े नौ इंच और देखिए चौड़ाई में इसे हम आपका जो भी सीना है उसका चौथाई भाग में आपको इसे फोल्ड करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, ऊपर से हम कितना कट करेंगे, लंबाई हमारा तीन इंच होगा और साइड से हम दो इंच दो पॉइंट लेंगे और इस तरह से देखिए इसे मिला लेंगे। इसको राउंड देते हुए आपको मिला लेना है। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, इसमें राउंड शेप दे करके एक बार चेक कर लेंगे। आप सीधा करके इसे चेक कर लें कि आपका गोलाई परफेक्ट आया है कि नहीं, और उसके बाद से इसे हम कटिंग कर लेंगे। तो देख सकते हैं कि बहुत ही अच्छा से हमारा बाजू का जो राउंड है कट हो चुका है। अब हम जो हमारा मेन कपड़ा है साड़ी वाला उसको लेंगे। साड़ी के पीस के ऊपर सीधे साइड देखिए इस तरह से रखेंगे और सीधे साइड रख करके हम एक चाप कपड़ा मार्जिन में लेते हुए सिलाई लगा करके इसे उल्टे साइड फोल्ड कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको सिलाई करते टाइम कपड़ा ज़्यादा या कम नहीं लेना है, बिल्कुल बराबर से आपको एक चाप कपड़ा लेना है। और उसके बाद से देखिए जो आपका अंदर का जो कपड़ा है उसे कट करके निकाल लेना है, एक चाप कपड़ा छोड़ते हुए, और छोटा-छोटा कट लगा देंगे पूरे राउंड में ताकि हमारा अस्तर जो है रॉन्ग साइड अच्छे से पलट जाए। तो देखिए फ्रेंड्स, अस्तर को बाहर के साइड करते हुए एक रफी स्टिच लगा लेंगे और उसके बाद से देखिए इसे हम अंदर की साइड फोल्ड करेंगे इस तरह से, और बहुत ही इजीली और कम टाइम में हमारा इस तरह से बाजू का design बनके रेडी हो जाएगा। अब design में फिनिशिंग देने के लिए ऊपर से एक सिलाई लगाएंगे एक चाप की दूरी पे। तो इस तरह से पूरे राउंड में सिलाई लगा लेंगे और उसके बाद से देखिए फ्रेंड्स, इसे उल्टा करके हम जो हमारा अस्तर है उसे मेन कपड़े से अच्छे से ज्वाइंट कर लेंगे सिलाई लगा करके। और नीचे के साइड हम ओपन ही रखेंगे क्योंकि इसमें हम हमें फ्रिल अटैच करना है, तो नीचे के साइड हमें नई सिलाई लगानी है। बस साइड से इसे हम सिलाई लगा करके ज्वाइंट कर लेंगे और जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक होगा इसमें उसे हम कट करके निकाल लेंगे। देखिए इस तरह से। तो देखिए फ्रेंड्स, बाजू हमारा अच्छे से अटैच हो चुका है मेन कपड़े में। अब यहाँ पे देखिए तीन इंच चौड़ी पट्टी लेंगे और पट्टी की लंबाई आपको एक मीटर से थोड़ा सा ही कम लेना है। और देखिए इस तरह से डबल करते हुए किनारे पर सिलाई लगा लेनी है।
तो देखिए फ्रेंड्स, उसके बाद से इसे प्रेस से अच्छे से हम चिपका लेंगे। तो प्रेस करके या फ्रिल बनाएं। तो पट्टी को प्रेस कर लिए हैं हम। अब इसमें हम फ्रिल बनाएंगे। तो फ्रिल की जो चौड़ाई है आधा इंच से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और हर एक फ्रिल की जो चौड़ाई है बिल्कुल बराबर से आपको फोल्डिंग लगा करके सिलाई लगानी है। तो आप देख सकते हैं किस तरह से हम फ्रिल बना रहे हैं। तो इस तरह से पूरे पट्टी में आपको फ्रिल बना लेना है, जितना आपका बाजू का मोहरी है उसके हिसाब से। और जो एक्स्ट्रा कपड़ा निकला हुआ है बाहर की साइड उसे कट कर लेंगे। तो देखिए हम ओपन रखे हैं, उसके बिल्कुल बीचों बीच में इसे हमें डालना है। ऊपर के साइड से देखिए इस तरह से कर लेना है। और जो इसका धारी है, जो हमारा साड़ी का जो पीस है उसका, उसे फोल्ड करते हुए कॉर्नर पे सिलाई लगा लेनी है। तो इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, अगर आप इस तरह से फ्रिल को ज्वाइंट करते हैं मोहरी पे तो आपका जो फ्रिल का उभरा हुआ भाग है अच्छे से अंदर छुप जाता है और देखने में भी फिनिशिंग आती है। तो इस तरह से आप फ्रिल अटैच करें बाजू में। कभी भी अस्तर वाले ब्लाउज में अगर आपको मोहरी पे फ्रिल बनाना है तो आप इसी तरह से बनाएं। तो देखिए इस तरह से ऊपर वाले भाग को हम एक चाप मोड़ते जाना है और सिलाई लगाते जाना है। तो इस तरह से देखिए फ्रिल भी हमारा अच्छे से अटैच हो चुका है। अब हम देखिए शोल्डर कट बाजू है तो हम शोल्डर पर उरेबी पट्टी लेंगे और देखिए साढ़े तीन इंच नीचे से हमें इसे लगाना स्टार्ट करना है। तो एक चाप कपड़ा मार्जिन में लेते हुए इस पट्टी को हम ज्वाइंट कर लेंगे। सेम उसी तरह से जैसे हम गले पे तुरपाई वाली पट्टी ज्वाइंट करते हैं उस तरह से देखिए बाहर के साइड करेंगे और एक रफी स्टिच लगाएंगे इस पर। तो देखिए फ्रेंड्स, अब उल्टा साइड करके जिस तरह से हम तुरपाई वाला गला पट्टी ज्वाइंट करते हैं उसी तरह से फोल्ड करके एक चाप की दूरी पे हम सिलाई लगा लेंगे ताकि हमारा जो शोल्डर है उभरे ना और अच्छे से पैक हो जाए। तो देखिए इस तरह से इसे हम सिलाई लगा लिए हैं और अब देखिए इसे सीधा करके हम मार्किंग करेंगे। तो देख सकते हैं दोनों बाजू हमारा रेडी हो चुका है। अब हम बाजू ज्वाइंट करेंगे। तो दो इंच दो पॉइंट उस साइड और दो इंच दो पॉइंट इस साइड, बिल्कुल शोल्डर से हमें लेना है। शोल्डर से हमें दो इंच दो पॉइंट दोनों तरफ मार्क कर लेना है, क्योंकि दो इंच पे हम कट किए थे तो सिलाई में दो दो पॉइंट दोनों तरफ से हमारा कपड़ा गया है, तो हमें उतना पे मार्क कर लेना है। अब यहाँ पे हम देखिए बाजू को रखेंगे, जहाँ मार्किंग किए हैं वहाँ रखते हुए अच्छे से मिला लेंगे और मिला करके हम सिलाई लगाएंगे।
ताकि जो हमारा बाजू का घेरा है वहीं पर आकर के ख़त्म हो, जहाँ पे हम दो इंच दो पॉइंट पे मार्किंग किए हैं। तो देखिए बिल्कुल बराबर से हमारा आ रहा है यहाँ तक। तो इस डिज़ाइन वाली स्लीव्स को इसी तरह से हम ज्वाइंट करते हैं। तो देखिए अब हम दूसरे साइड भी लेंगे। दूसरे साइड भी जहाँ पे हम मार्क किए हैं वहीं से हमें स्टार्ट करना है। तो हमारा फ्रंट का है, तो फ्रंट पार्ट में हम आर्म होल में गोलाई देते हैं। तो आप एक चाप कपड़ा कट करके निकाल दें ताकि ताकि आर्म होल में झोल आने का कोई समस्या ना हो। और इस तरह से देखिए फ्रेंड्स, आपको सेम उसी तरह से इस साइड भी बाजू को ज्वाइंट कर लेना है। अब इसे हम कट कर लेंगे और सीधा करने के बाद से देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा से हमारा बाजू ज्वाइंट हो चुका है। अब हम दोनों साइड यहाँ पे सिलाई लगा करके इसे फिक्स कर लेंगे ताकि हमारा निकले ना। जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा बाहर के साइड दिख रहा है आप उसको कट कर दें और उसके बाद से यहाँ पे सिलाई लगा लें। तो सेम इसी तरह से दूसरा बाजू भी हम ज्वाइंट कर लेंगे। तो दोनों तरफ बाजू ज्वाइंट हो चुका है। अब फिटिंग के लिए देखिए सबसे पहले सीधे साइड से एक सिलाई हम लगाते हैं जो गुम सिलाई होती है। तो किसी भी नॉर्मल से ब्लाउज में भी हम उसी तरह से फिटिंग लाते हैं और आप अपने मेजरमेंट के हिसाब से माप लें इसे देखिए। और उसके बाद से इस पर हम फिटिंग की सिलाई लगाएंगे। आपका जो भी माप हो आप उसके हिसाब से मार्किंग कर लें और फिटिंग की सिलाई लगा दें। तो देखिए फ्रेंड्स, दोनों साइड हम इसी तरह से ब्लाउज़ को फिटिंग करेंगे। अब हमारा ब्लाउज़ बन के रेडी हो चुका है और आप देख सकते हैं कि कितना प्यारा लुक आया है बाजू का। तो फ्रेंड्स, मैं उम्मीद करती हूँ कि वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को ऑन कर दीजिए।